एक कपल दुसरे कपल से एक क्रूस पर मिलता है इन ओपोजीट कपल में एक एट्रैक्शन बढ़ने लग जाता है जो भी कुछ यहाँ चल रहा है इसमें कुछ ना कुछ तो गड़वड है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको बिटर मून यह 1992 की लव अपसेशन और रिवेंज इस सबसे भरी हुई मूवी एक्स्प्लेंशन करने वाला हूँ एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अगर आपको एक वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस पर लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा इसे चानल को सपोर्ट मिलता है अब बिना किसी देरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और एक कपल को हम क्रूज पर देख सकते हैं हस्बन का नाम नाइजल और वाइफ का नाम फियोना है इनके मैरेज को बहुत सारे साल हो चुके है इनके लाइफ में कुछ कमी उने लग रही थी अपने मैरेज को भी कुछ सुधारने के लिए ये वैकेशन वो ले रहे है इस क्रूज में वो इंडिया ही आ रहे है नेक सिन में हम देखते है कि जब फियोना वाश रूम जाती है तो वहाँ पर एक लड़की बहुत रो रही है वो हैंग ओर भी थी नाइजल और फियोना इस लड़की को ज़रा हेल्प करते है रात होने पर फियोना बहुत ही टायर्ट है नाइजल को नीन नहीं आ रहे वो इसी क्रूस पर कई हैंग आउट करेगा वो क्रूस के बार में आता है जहाँ पर वो सुबा की लड़की को देख सकता है यह हमारी और एक में क्यारेटर है और इसका नाम है मीमी नाइजल जब फिर से मीमी को देखता है तो सप्राइस्ट है, मेमी अब पुरी तरीके से ठीक है, in fact, वो अपी डांस भी कर रही थी, नाइजल मेमी से बात करता है, पर मेमी वार्निंग में जो हुआ था, इसके बारे में कोई भी बात नहीं करना चाहती है, वो नाइजल को डांस के लिए पुछती है, पर नाइजल करता है, क्योंकि उसे अच्छे से डांस नहीं आता, वो फिर नाइजल को कुछ फणी उसे सुनाने के लिए कहती है, पर नाइजल कुछ फणी भी सुना नहीं पाता, यहाँ पर हम देख सकते हैं, कि वो नाइजल को सीड्यूस करने की कोशिश कर रही थी, नाइजल उसे सही से बात नहीं कर पा रहा तो वहां से वो चली जाती है रात में नाइजल टेक पर आकर मून को देख रहा था तब इसके पास एक आदम है जो फीलचेर में यह हमारा और एक में चारेक्टर है इसका नाम है ओसकर ओसकर नाइजल से कहता है कि यह बहुत ही डेंजरेस है उससे तो आसकर कहता है कि मैं Mimi का husband हूँ, आसकर कहता है कि मुझे पता है कि तुम न है Mimi के बारे में और भी कुछ जानना है, वो Nigel को अपने room में लेकर आता है, Mimi और Oscar husband wife है पर फिर भी एक room में वो नहीं रह रहे, Oscar फिर Nigel को उसकी story बताना start करता है, आसकर पैरिस में रहता था एक दिन वो बस से ट्रैवल कर रहा था उसी बस में उसे मीमी दीखी मीमी बहुत ही ब्यूटिफुल थी तो उसे वो बहुत पसंद आई बस में सब लोग की टिकेट चेक किये जा रहे थे पर मीमी को अपना टिकेट नहीं मिल रहा था आसकर ने जल्दी से अपना टिकेट मीमी को ओफर कर दिया टिकेट ना होने की वज़े से उसे खुद पनिश्मेंट उठानी पड़ी आसकर को पैरिस बहुत पसंद था उसके ग्रैनफादर रीच थे उनकी डेट के बाद आसकर को बहुत सारे पैसे मिले इसी वज़े से वो पैरिस में मूव हो चुका है वो खुद एक बड़ा रैटर बनना चाहता है पैरिस में बहुत सारे बड़े रैटर रहते थे तो वो भी यहा रहे कर कुछ अच्छा लिखना चाहता है जब उसने मीमी को देखा तो मीमी के अलावा वो कुछ भी सोच नहीं पा रहा उसे नीम नहीं आ रहे वो कुछ लिख नहीं सकता जिस बस में मीमी उसे मिली थी उस बस में हर दिन ट्रावल करता है पर मीमी उसे कहीं भी नहीं दिखती आसकर ने उसे ढूणने का बहुत राय किया पर ढूणनी पाया एक दिन वो दूसरी लड़की के साथ डेट पर आया हुआ था वहाँ की वेट्रेस मीमी थी डेट छोड़कर वो मीमी से बात करने लग गया मीमी भी आसकर को पहचान लेती है आसकर कहता है कि मैंने तुम्हें हेल्प की थी तो प्लीज मेरे साथ डेट पर आओ वो भी इसके लिए मान जाती है ये दोनों फिर डेट पर आते हैं बहुत सारी बाते करते हैं मीमी को डांसर बनना है पर वो ज़रा इंकम के लिए वेट्रिस भी है ये रात भर मज़े करते हुए परिस में घुमते हैं इनकी डेट खतम ही नहीं होती है और सुबह आती है आसकर मीमी से कहता है कि मैं तुम्हें हर जगा ढून रहा था क्या तुम्हें लगा था कि तुम मुझे फिर से मिलोगी मीमी कहती है कि हाँ अपनी पर्स में से एक नोटबूक निकालती है इस नोटबूक में आसकर ने उसे जो टिकिट दिया था ये रखा हुआ है यानि कि सिर्फ आसकर को ही मीमी अच्छे लगई थी ऐसा नहीं था मीमी को भी आसकर बहुत पसंद आया था तोटी तेर में वो आसकर के अपार्मेंट में आते है आसकर ब्रेकफास्ट बनाता है वो फायर जलाते है एक दूसरे के करीब आकर इंटिमेट हो जाते है आसकर हम से गयता है कि इस वर्ल्ड में में सबसे लखी था वो मीमी इतनी ब्यूटिफुल है यह बिलियू नहीं कर सकता था उनकी डेट के बात वो तीन दीन तक उनके अपार्मेंट में ही रहे यह फिर एक साथ ही रह रहे थे डेट पर जाते थे मज़े करते थे इनकी एक दूसरे के लिए डिजायर्स बढ़ती चली गई जब सब कुछ डिटेल में ओसकर नाइजल को बता रहा था तो नाइजल इससे अनकमफटेबल हो जाता है अगयता है कि मुझे पता नहीं है कि मुझे तुम इतने डिटेल में इससब क्यों बता रहे हो वो फिर यहाँ से चला जाता है अगली सुबा अपनी वाइफ Fiona को यह सब वो बताता है जब Nigel और Fiona यह लंज कर रहे थे तब उसके पास Oscar आता है वो उन्हें लंज के लिए जॉइन करता है उसके साथ Mimi भी थी पर Mimi Captain के साथ जाकर लंज करती है Oscar Fiona को देखकर impressed होता है कहता है तुमने बहुत सारा potential है अपनी तारिफ सुनकर Fiona शर्मा जाती है वो फिर Fiona से पुछता है तुमारे husband से मुझे बात करनी है क्या तुम उसे एक घंटे के लिए मेरे पास छोड़ सकती हो इसके बाद Fiona भी मान जाती है और फिर Oscar Nigel को अपनी story फिर से सुनाना स्टार्ट करता है Oscar कहता है कि हम दोनों एक दुसरे से पूरी तरीके से अपसेस थे उन्हें लगता था कि हमेशा एक साथ ही रहे उन दोनों ने फिर एक दुसरे के साथ गेम्स खिलना भी स्टार्ट कर दिया एक दिन मीमी और Oscar बार में गए थे और मीमी की friend भी थी जिसके Oscar बात करने लग गया मीमी को लगा कि Oscar उसके friend के साथ flood कर रहा है तो मीमी भी उसे जलाने के लिए एक दुसरे आदमी के साथ डांस करने लग गयी इससे Oscar जेलस हो गया Oscar को realize नहीं हुआ था कि ये इतना उसे affect करेगा वो मीमी को अकेला ही छोड़ कर घर आ गया मीमी जब घर पहुचती है तो गहती है कि तुमने ये start किया था Oscar गुसा है तो उसे हो मना लेती है अब बहुत सारे दिन हो चुके है ये एक दूसरे के साथ intimate होते थे और इससे ही इनकी relationship आगे बढ़ती थी Oscar को फिर लगने लग गया कि इनफ नहीं है आगे वो बताने वाला था पर मीमी वहाँ आ गए Nigel को भी फिर से अपने room में जाना था जब Nigel फिर से Fiona के पास आता है तो Fiona उससे पूछती है क्या वहाँ मीमी भी थी? उसे अब थोड़ा थोड़ा शक जाने लग गया है जब Nigel अकेला था तब मीमी उससे बात करती है कहती है कि Oscar की सब बातों पर तुम बिलिव मत करना वो बहुत सारी चीज़े imagine भी करता है उसे बोलती है कि तुम्हारे साथ मुझे प्राइवेट में बात करनी है उसे टाइम देखकर एक रूम में आने के लिए कहती है मीमी ने Nigel को जहाँ आने के लिए कहा था रात में Nigel वहाँ पहुचा बेट पर कोई सो रहा था तो उसे लगा कि वहाँ मीमी है उसने ब्लैंकेट निकाला तो वहाँ आसकर था Nigel देखकर डिस्टब हो गया उससे कहता है यहाँ कोई गेम चल रहे है यह सब क्या है आसकर कहता है कि मीमी चाहती कि तुम पूरी स्टोरी सुनो स्टोरी सुनने के बाद ही तुमारे चांसेज उसके साथ अच्छे होंगे नाइजल पूछता है कि तुम यह सब क्यों कर रहे हो आसकर पैरलाइस्ट है तुम मीमी की नीड्स वो पूरी नहीं कर सकता वो मीमी के लिए सही आदमे ढुणने के लिए उससे हेल्प करता है अचानक से नेक सेकंड में आसकर कहता है कि यह सब जोग था जादा वरी मत करो वो फिर जे नाइजल को अपनी स्टोरी सुनाना स्टार्ट करता है वो कहता है कि मीमी से पहले में बहुत अट्रेक्टेड था और उसकी पसनलिटी अब उसे पसंद नहीं आती जो चीजे उसे पहले अच्छी लगती थी अब वो नहीं लगती एक दिन सिटी में बबलीशर आई हुई है औसकर उससे मिलने के लिए आता है मीमी की वज़े से उस बबलीशर पर ड्रिंग गिर जाती है यह मीटिंग यही खतम होती है औसकर मीमी पर बहुत चीड़ा हुआ है वो गहता है कि मेरे बुक पबलीश होने के चांसेस पहले ही बहुत ही कम है मीमी बोलती है कि वो पबलीशर तुमसे सही से बात नहीं कर रही थी औसकर इस पर और भी चेट जाता है वो गहता है कि तुम्हें मुझे help करने की कोई भी जरूरत नहीं थी मैं लोगों के साथ कुछ भी करो तुम्हें इससे क्यों इतना फरक पड़ता है वो गुसे-गुसे में गहता है कि मुझे और भी कोई मिल जाएगी मिमी इस पर नाराज होकर अपने कपड़े वेगरा पैक करकर वहाँ से जा रही थी उसे लगा कि आसकर उसे रोक लेगा पर आसकर उसे नहीं रोकता वो रोक जाती है आसकर के पास आकर कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हो मुझे इस तरह से जाने मत दो मीमी बहुत ही परस्वेसिव है तो आसकर डारेकली उससे ब्रेकप भी नहीं कर पा रहा ये दोनों हमेशा एक साथ ही रहते और जादा कुछ फन भी कर नहीं सकते आसकर को अब लगने लग जाता है कि उसके आसपास सब लोग मजे कर रहे हैं हमने लाइफ जी रहे है पर वो सही से जी नहीं पा रहा इन दोनों में एक बार जोर की फाइट भी होती है इसमें आसकर मीमी को मारता है पर मीमी फिर भी उसे छोड़ कर नहीं जाना चाहती एक बार ये दोनों डेट पर आय होए थे औसकर मीमी को समझाता है चीजे कितनी भी अच्छी क्यों न हो वो कभी न कभी end होने ही वाली है हम दोनों एक दूसरे के लिए सही नहीं है मीमी को कुछ भी समझ में नहीं आता तो औसकर कहता है कि हम दोनों में relationship खराब हो जाए इससे पहले हमें break up कर लेना चाहिए हमारी एक दूसरे के साथ अच्छी memories है तो इन्हें ऐसे ही रहने देना चाहिए मीमी भी समझ लेती है और वहाँ से चली जाती है औसकर अब single है तो उसे सही लगता है वो पार्टीज में जाता है मज़े करता है एक दिन जब वो पार्टीज से घर पर आया तो मीमी उसके डोल स्टेप पर थी वो रो रही है गिड़ गिड़ा रही है वो कहती है कि में तुम्हारे बिना नहीं रह सकती है तुम्हें जो भी लगे वो तुम करो तुम्हें अगर पार्टीज में जाना है तो पार्टीज में जाओ किसी और के साथ तुम्हें सोना है तो तुम वो भी कर सकते हो पर प्लीज मुझे तुम्हारे साथ रहने दो औसकर रियलाइज करता है कि मीमी इतनी आसानी से उसे नहीं छोड़ने वाली वो अब और एक प्लान बनाता है वो अब मीमी को इतना तंग करेगा कि वो खुद आसकर को छोड़ कर चली जाएगी वो अपना प्लान स्टार्ट करता है जब वो इंडिमेट होते है तो अलग लड़की का नाम लेता है उससे वो कभी भी सही से पेश नहीं आता मीमी पर भी इसका इफिक्ट आना स्टार्ट होता है वो डिप्रेस रहने लग जाती है वो अब अब अपना खुद का भी खैयाल नहीं रख रहे है मीमी बहुत ट्राय करती है ओसकर के लिए उसका फेवरेट फूड बनाती है ओसकर इसे भी घटिया बोलता है ओसकर उसे पार्टी में ले जाकर दूसरी लड़कियों से बात करता है उसकी इंसल्ट करता है एक दिन मीमी ओसकर से गहती है कि मैं ब्रेगनट हूँ यह सुनकर ओसकर बहुत ही डर चुका है वो मीमी के पास जाकर उसे समझाता है कैता है क्या तुम्हे लगता है कि मैं अच्छा सभादर बन सकता हो मैंने Life में अभी तक कोई भी भी book पबलीश नहीं किये मैं एक failure हूँ और मैं अच्छा सभादर नहीं बन सकता वो Mimi को Abortion के लिए convince कर देता है Abortion के बाद यह हॉस्पिटल में थे औसकर मीमी से कहता है कि अब हमें एक vacation पे चलना चाहिए यह माया मी जा रहे है प्लेन में औसकर मीमी से कहता है कि मैं अपना लगेश रखने के लिए जा रहा हूँ आगे जाकर पाइलट के सामने वो उसका पेट दुख रहा है यह नाटक करता है उसे वो नीचे उतार देते हैं और मीमी अकेली माया मी चली जाती है इसी तरीके से औसकर ने मीमी से पीछा छोड़वा लिया अब फिर से नाइजल औसकर को इंटरप करता है गहता है कि तुम जो भी कह रहे हो यह सच नहीं हो सकता अगर यह सच होता तो तुम्हें बहुत ही guilty महसूस ओता तुम यह सब मुझे नहीं बताते उसे लेट हो रहा था तो यहा से वो जा रहा है भाइराने के बाद मीमी उसे मिलती है मीमी कहती है कि मैं चाहती हूँ कि तुम पूरी स्टोरी सुनो नाइजल को मीमी के साथ अकेले होना है मीमी उसे किस करती है और कहती है स्टोरी सुनने के बाद हम अकेले मिलेंगे जब नाइजल फिर से फियोना के पास आता है तो फियोना उस पर नाराज है उसे अब लगने लग गया है ये Nigel का Mimi के साथ चक्कर है राप में Fiona बिमार पर जाती है Nigel Fiona को कुछ को लिया लेता है जिस से बहुत सोच जाती है इसके बाद वो Oscar के पास फिर से आगे की story सुनने के लिए पोच चुका है वो Oscar कैता है ये Mimi मेरे life में नहीं थी तो मैं बहुत मज़े करने लग गया था दिन रात पार्टी करता था अलग-अलग डेट्स पर जाता था एक दिन ऐसे विए बहुत ही ड्रंग था और उसका एक्सिलन्ट हो गया उसके पेर पर फ्रैक्चर लगा और हॉस्पिटल में था उसे मिलने के लिए फिर से मीमी आये मीमी को देखकर वो सप्राइस था वो उसे पुछता है कि तुम आप कर क्या रही हो मीमी कहती है कि तुमने मुझे वहाँ अकेले छोड़ दिया एक होटल में मैं वेट्रेस बन गई और वहाँ का मैनेजर बहुत ही अच्छा था तुमने मुझे जितना हर्ट किया उतना ही उसने मुझे से प्यार किया मीमी को डांसर बना था तो उसने उसे अपॉर्चुनिटी दी जब उसे ओसकर के बारे में पता चला तो देखने के लिए वो पहुच गए प्यासरी के से हर्ट किया इसी वजएसे वो हमेशा के लिए पैरलाइस्ट हो गया अब आसकर से बदला लेने के लिए मीमी खुद उसका खैल रखने लग गए उसका जैसा मनाता था एक खिलोनों की तरह वो आसकर को ट्रीट करती थी इसमें एक ही चीज उसे दिन रात खिलाएगी एक ही जगा पर उसे इंशुलिन देगी जिससे उसे तकलीफ हो इसी तरह से उसे टॉर्चर करती थी एक दिन आसकर का बड़्डे था तो मीमी ने उसे गन गिफ्ट की इसके पीछे का रिजन था कि आसकर इसे खुदकुशी कर सकता है एक दिन ये दोनों पार्क में आये हुए थे एक छोटे लड़के के साथ आसकर खेलता है आसकर मीमी से सौरी कहता है कहता है कि मैं तुम्हें अबोर्शन करने के लिए कहा क्योंकि मुझे लगता था कि मैं फादर बनने का डिजर्विंग नहीं हूँ आसकर अब पैरलाइस्ट है तो उसे कभी भी बच्चे नहीं हो सकते है वो मीमी से कहता है कि अगर तुम चाहो तो तुम्हें बच्चे हो सकते है मीमी कहती है कि अबार्शन के बाद मुझे इनिफिक्चन हो गया था वो अभी फिर से कभी प्रिंगनन नहीं होगी आसकर को बहुत पूरा लगता है उसे बच्चता वाता है बहता है कि मैं बहुत इखटी आदमी था मुझे तुमारे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था मीमी आसकर से कहती है कि हम अब एक दुसरे के साथ है जो भी है वो सही है आसकर को लगता है कि मीमी अभी भी उससे प्यार करती है आसकर को जेलस फिल कराने के लिए मीमी एक दिन एक लड़के को घर लेकर आती है उसके साथ इंटिमेट हो जाती है इन दोनों की relationship अब इसी तरही किसे बन गए मीमी ओसकर के साथ कुछ भी कर सकती थी वो उसका खैल रख रही थी तो ओसकर और कुछ बोल भी नहीं सकता एक दिन इन दोनों ने शादी कर ली ओसकर फिर Nigel से कहता है कि मुझे हमेशा डर लगता है कि मीमी को कोई अच्छा आदमी मिलेगा और उसे वो प्यार करने लग जाएगी मुझे फिर वो शायद छोड़ देगी इसलिए ओसकर मीमी की physical needs complete करने के लिए कोई आदमी ढूनता है वो चाहता है कि मीमी किसी की भी प्यार में ना पड़े अब नाइजल ने पूरी स्टोरी सुन ली है रात में पार्टी है जहाँ पर वो मीमी से मिलता है वो उसके साथ डांस करता है वो एक दूसरे को किस करते है पर मीमी ज़रा दूर होती है कहती है कि तुमारी वाइफ हमें देख रही है एक्च्छल में ओसकर ने फियोना के लिए एक ड्रिंक बेची थी उसके बाद वो पार्टी में फिर से वापस आ गए जैसे हम देख सकते है कि ओसकर को लोगों के साथ गेम्स खिलना अच्छा लगता है नाइजल फियोना को सौरी कहने के लिए आता है पर फियोना उसका कुछ भी नहीं मानती फियोना फिर खुद मीमी के साथ डांस करने लगती है ये देखकर आसकर बहुत लजता है राद में मीमी और फियोना ये दोनों एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है जब नाइजल ये देखता है तो बहुत ही खुस्सा है वो उसकर को मारने लगता है उसकर अपनी गण निकालता है नाइजल कहता है कि वो गण मुझे दे दो औरना तुम किसी को हट कर दोगे उसकर कहता है इसके बाद में किसी को भी हट नहीं करूँगा वो मिमी को शूट करकर मार डालता है अपने आपको भी एक गोली मार कर सूसाइट कर लेता है फियोना ये सब देखकर बहुत डर गई थी नाइजल और फियोना ये दोनों अपनी गलती रियलाइस करते है इन्होंने एक दूसरे को माफ कर दिया है इसी तरीके से मूवी एंड हो जाती है अगर हम इस मूवी में देखें तो आसकर सिर्फ मीमी की बॉड़ी से पैर करता था मीमी आसकर से सही से पैर करने लग गए थी और कभी भी उसे छोड़ना नहीं चाहती थी आसकर ने उसे बहुत हट किया पर फिर भी उसके साथ रुकी इतने घटी आदमी के साथ रुकना यह उसकी गल्दी थी जिस तरह से शुरुवात में मीमी से ओसकर अपसेस था मीमी भी उससे उसी तरीके से अपसेस्ट हो गए उसे रिवेंज लेने के लिए हमेशे उसे बान कर रखना चाहती थी लास्ट में आसकर के लिए यह सब बहुत ही पैनफुल हो गया उसने मीमी को मार कर को सुसाइट कर ली अगर हम नाईजल और फियोना की बात करें तो अल्रेडी इनके मैरेज में प्रॉलम चल रही थी इन दोनों ने फिर कुछ गल्दिया की और अब रियराइज किया है कि यह गलत था लास्ट इंसिडेंट के बात अब शायद इनका मैरेज सही हो सकता है आज का वीडियो हम यही कतम करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी मूवीज लेकर आत रहता हूँ तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल ने डूडुशन आइकोन दवने मत भूलेगा